हेलो दोस्तों, की हाल चाल है? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। लेकर हाजिर हैं आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट वीडियो। दोस्तों आज आपके लिए एक और बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है Coastguard की तरफ से, जिसका इंतजार आप काफ़ी दिनों से कर रहे थे और हमने वीडियो के जरिए आपको बताया था कि न्यू वैकेंसी आपकी इस सप्ताह में आने वाली है। तो साथ ही आपकी न्यू वैकेंसी आ चुकी है सेकंड 2022 वाले बैच की। नेविक DB GD Yantrik का नोटिफिकेशन आउट हो चुका। चार तारीख से एप्लीकेशन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं चार जनवरी दो हज़ार बाईस से एप्लीकेशन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस ढाई सौ रुपये जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी वालों के लिए और एस सी एस टी वालों के लिए शून्य और चौदह जनवरी इसका लास्ट डेट है। तो काफ़ी कम टाइम मिलेगा दोस्तों आपको अप्लाई करने के लिए। तो अभी आप डॉक्यूमेंट तैयार कर लो। हमारी माने वीडियो आपके लिए आ चुका, चैनल पर वीडियो मिल जाएगा, तो जाइए देखिए, वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो वो सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, यदि नहीं है तो बनवा लीजिए, अभी आपके पास टाइम है। तो सभी जानकारी हमने डॉक्यूमेंट को लेकर इस वीडियो में दिया है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो चैनल पर वीडियो हमने डाल ही दिया है तो देख लेना। अब आगे बात करते हैं आपके Eligibility के बारे में, एज के बारे में, Post के बारे में, कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं। तो प्लीज़ वीडियो अंत तक देखना। आज का वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा, लाइक कर दो और शेयर कर दो। चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। तो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। ये जो भर्ती है ये नेविक DB GD यांत्रिकी है। यदि आप जीडी में अप्लाई करते हो, जनरल ड्यूटी में अप्लाई करते हो तो आप बारहवीं पास होने चाहिए, नंबर एक, ठीक है। और बारहवीं क्लास में पीसीएम होना कंपलसरी है, यानी कि मैथ और फिजिक्स सब्जेक्ट आपके पास होने चाहिए और आप केवल पास होने चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज कोई मैटर नहीं है कि आपकी ज़्यादा परसेंटेज होगी तभी आपका एडमिट कार्ड आने वाला है। कम परसेंट है आप अप्लाई करो, आपका एडमिट कार्ड आएगा हंड्रेड परसेंट हम कह रहे हैं आपसे, ठीक है। बारहवीं पास वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं नेविक जीडी में। और यदि आप डोमेस्टिक ब्रांच यानी कि डीबी में अप्लाई करते हो तो खाली आप दसवीं पास होने चाहिए दोस्तों, अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी बाहर किसी भी राज्य से आते हैं दोस्तों, आप एलिजिबल हो, मेल इन भर्ती में खाली अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल नहीं, हम आपको पहले ही बता रहे हैं। और आप भी अनमेरिड होने चाहिए। अब आगे बात करते हैं यांत्रिक की, तो दसवीं पास आप होने चाहिए, लेकिन दोस्तों आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं यांत्रिक में। अब आगे देख लेते हैं आपकी एज के बारे में। तो भैया जी आपकी एज अठारह साल से लेके बाईस साल के बीच होना चाहिए। यदि आपकी उम्र सीमा इसके बीच है तो अप्लाई कर पाएंगे आप सभी आराम से। नीचे कमेंट करके बताओ कि आपकी उम्र सीमा कितनी है। यदि आप जीडी यानी कि जनरल ड्यूटी और यांत्रिक के लिए अप्लाई करते हो तो आपकी एज एक अगस्त 2000 से लेके एक अगस्त 2000 से लेके इकतीस जुलाई 2004 के बीच होना चाहिए। तो देख मिला लो दोस्तों, एक अगस्त 2000 से लेके इकतीस जुलाई 2004 के बीच यदि आपका डीओबी है तो आप 100% अप्लाई कर पाओगे। नेविक जीडी बारहवीं पास के लिए भर्ती हैं और यांत्रिक के लिए। अब आगे बात करते हैं डीबी यानी डोमेस्टिक ब्रांच के लिए। यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी एज एक अक्टूबर 2000 से लेके एक अक्टूबर 2000 से लेके 30 सितंबर 2004 के बीच दोस्तों आपका डीओबी होना चाहिए। नेविक डीबी दसवीं पास के लिए भर्ती हैं, कुल मिलाकर 35 वैकेंसी हैं और ये भी ऑल इंडिया, बाहर से किसी भी राज्य से आते हैं अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप आवेदन करते हैं तो आपका एडमिट कार्ड आने वाला सौ परसेंट। तो आपका एज इसके बीच होना चाहिए एक अक्टूबर 2000 से पहले के नहीं होनी चाहिए और 30 सितंबर 2004 के बाद के नहीं होने चाहिए। और हाँ दोस्तों, यदि आप एससी या एसटी से आते हैं तो पाँच साल की छूट आपको मिल दिया जाएगा एज में, और यदि आप ओबीसी से आते हैं तो तीन साल की छूट आपको मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए ऑल इंडिया वाला, इसमें एज रिलैक्सेशन आपको दिया गया है तो एज में छूट मिलेगा एस सी एस टी वालों के लिए और ओबीसी वालों के लिए। बाकी दोस्तों किस प्रकार आपको कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना है, किस फॉर्मेट में बनवाना है, तो वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, हमने डाल दिया फॉर्मेट। नहीं तो आप आईसीजी के साइट पर जाना, वहाँ से फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं और उसी प्रकार आपको बनवाना होगा। ठीक है, अब आगे बात करते हैं Post के बारे में। दोस्तों जीडी की है दो सौ साठ वैकेंसी और डीबी की है पैंतीस एंड यांत्रिक की है सत्ताईस, कुल मिलाकर तीन सौ बाईस वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और ये भी ऑल इंडिया हम आपको बता चुके हैं। अब आगे बात कर लेते हैं आपकी रिटन एग्ज़ाम के बारे में। तो यदि आप डीबी में अप्लाई करोगे तो खाली आपका एक ही एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक है, दसवीं पास के लिए भर्ती हैं तो एक एग्ज़ाम आपका होगा, और यदि आप जीडी के लिए अप्लाई करोगे तो दो एग्ज़ाम आपको देने होंगे। एक तो आपको डीबी का देना होगा section first plus section second, दो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने होंगे, तब जाके आपका जीडी में सिलेक्शन होने वाला है। हम आपको दिखा देते हैं, ये आप देख सकते हैं। यदि आप डीबी में अप्लाई करते हो तो सेक्शन फर्स्ट आपको क्वालिफाई करना होगा, जो कि साठ नंबर का पेपर आएगा और तीस नंबर चाहिए पासिंग के लिए। और यदि आप जीडी में अप्लाई करते हो तो दो एग्ज़ाम आपको देने होंगे, section first plus second. DB का भी एग्ज़ाम आपको देना होगा और जीडी का भी एग्ज़ाम आपको देना होगा, और कुल मिलाकर एक सौ दस नंबर का पेपर आएगा, जिसमें कि पचास नंबर आपको चाहिए पास होने के लिए। ठीक है, इतनी से बात आप समझ चुके हो। अब आगे बात करते हैं आपके फिजिकल के बारे में। पीएफटी में क्या होगा क्या नहीं। सोलह सौ मीटर आपकी रनिंग होगी, 1.6 किलोमीटर रनिंग होगी, जो कि आपको सात मिनट में कंप्लीट करनी होगी। पूरा टाइम आपको मिलेगा, ऐसा नहीं कि कम टाइम आपको दिया जाएगा चार या पाँच मिनट। आर्मी कितनी हो दोस्तों, इसमें रनिंग नहीं होने वाली है, पूरा टाइम आपको मिलेगा। तो सोलह सौ मीटर आपकी रनिंग होगी, जो कि सात मिनट में आपको कंप्लीट करनी होगी। बीस उठक बैठक होने वाला है और दस पुशअप्स आपका होगा। ठीक है, और एक सत्तावन सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए मिनिमम। आप भारत के किसी भी राज्य से आते हैं अप्लाई कर सकते हैं, तो इतना आपका हाइट होना चाहिए। अब आगे बात करते हैं आपके एग्ज़ाम के बारे में और डॉक्यूमेंट के बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना, चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगा। आप डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना यदि आप कोस्ट गार्ड ज्वाइन करना चाहते हैं, इस बार अप्लाई करना चाहते हैं। ठीक है, बाकी हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं, कोई भी अपडेट आता है। यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। अब बात करते हैं आपके एग्ज़ाम के बारे में। स्टेज फर्स्ट जो होगा वो होगा मार्च में।
जी हाँ, आपने सही सुना, मार्च में आपका एग्ज़ाम होगा नेविक DB GD Yantrik का। तीन चार दिन आपके एग्ज़ाम चलेंगे और मार्च में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। मार्च के एंड तक दोस्तों आपका एग्ज़ाम करा दिया जाएगा लास्ट वीक तक, ठीक है। और फर्स्ट वीक में दोस्तों आपकी एग्ज़ाम डेट और सिटी आ जाएगी। एडमिट कार्ड दोस्तों आपके एग्ज़ाम से दो तीन दिन पहले आता है और जब कोई भी अपडेट आता है हम आपको बताते हैं, ये तो आप जानते होंगे। पल पल की जानकारी आप तक पहुंचाते हैं। आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको एक एक जानकारी मिलती रहती है। लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो हमने आपको सबको जानकारी दे दी है। मार्च में दोस्तों आपका एग्ज़ाम होने वाला है, तो आपको टारगेट मिल चुका है कितना टाइम है आपके पास तैयारी करने के लिए। कुल मिलाकर तीन महीने तो हैं आपके पास पूरा नेट। यदि आप अभी से काउंट करते हैं तो भैया जी यही मौका कुछ कर दिखाने का। यदि आपने तैयारी करना शुरू ना करा तो शुरू कर देना, वक्त आ चुका है। अब आर या पार दोस्तों 2022 इस बार मिशन पार करना, वर्दी लेकर रहना। यदि आपका सपना है Coastguard में जाने का तो भाई दिन रात एक कर देनी है। बाद मत कहना कि सर आपने बताया नहीं, यही मौका है दोस्तों, लग जाओ आप तैयारी में। मार्च में आपके एग्ज़ाम होने वाला है। अब कोई भी अपडेट आएगा तो हमारी जिम्मेदारी आपको बताना, टेंशन मत लेना, हम आपको बताएंगे। बस चैनल पर आप ऐसे ही बने रहना। तो भर्ती की सब कुछ जानकारी हमने आपको दे दी है, कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं, क्या होने वाला है क्या नहीं, ठीक है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर दो, इस वीडियो को शेयर कर देना दोस्तों। आप शेयर नहीं करते हैं प्लीज़ छोटी सी विनती, आप इस वीडियो को शेयर कर देना। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।